ओम साहिराम आपका मेरे चैनल सीक्रेट रेसिपी वीद लक्षिमी में सौगत है आज मैं आपके लिए जो स्नेक्स बनाने वाली हूँ वो स्पेशली बच्चों को बहुत पसंद आएगा वो खाके मेंग डॉल जाना भी भूल जाएंगे अब चलते हैं रेसिपी बनाने के लिए मैंने यहां एक कड़ाई ली है उसमें डेड़ कप पानी डाला है उसमें नमक स्वात के अनुसार डालेंगे पानी में उबा लाने के बाद उसमें मैंने एक कप सूजी डाली है सूजी को पानी में अच्छे से फेलाते हुए जाएंगे इस टाइम पे हमें गैस का फ्लेम धीमा रखना है जैसे कि सूजी जलेना यहाँ पर सूजी पक गई है उसको एक प्लेट में थंडा होने के लिए साइड में रख देंगे मेंने यहाँ आलू पेले से बॉइल करके रखे हुएं ग्रेटर की सपोर्ट से इसको कदुगस करके साइड में रख देंगे हातों पर थोड़ा से तेल लगा लेंगे हतेलियों पर तेल लगाने से सूजी हातों में चिपकेगी नहीं इसको हलके हातों से हमें दो से तीन बार अच्छे से मसलना है और थोड़ा सा फेला के रख देंगे हमने जो कदूगस करके हुए रखे थे आलू वो लेंगे मैश आलू को सूजी के बीच में रख देंगे आलू और सूजी को मिक्स करेंगे और इसका डो बना लेंगे यह रेसिपी में लगने वाले सामान हमारे किचन में आसानी से मिल जाते हैं सिर्फ सूजी और आलू से बना स्नैक्स बच्चे खाएंगे तो मेकड़नल जाना भूल जाएंगे यहाँ पर सूजी और आलू का डो बनके रेडी है एक प्लेट लेंगे उसके उपर बटर पेपर लगाएंगे और सूजी फेलाएंगे और इसके उपर हमने जो डो बना लिया था वो रखेंगे और हलके हातों से फेलाते हुए जाएंगे इसको एक लेवल में फेलाना है ना ही एक साइट जाड़ी हो और ना ही पतली हो आप चाहें तो बेलन के सपोर्ट से इसको एक लेवल में फेला सकते हैं यहां मैंने कटर लिया है उसके उपर थोड़ा तेल लगाएंगे जैसे की आटा कटर पर चिपके ना और इसको अच्छे से हलके हाथों से कट करते हुए फिंगर चिप का हम शेप देते हुए कट करेंगे यहां देख सकते हैं सारे कट करके ले लिये हैं और इनको मैंने फिंगर चिप का शेप दे दिया है अब चलते हैं next step की और मैंने यहां कड़ाई ली है उसमें fry करने के लिए तेल डाल देंगे थोड़ा तेल गरम होने के बाद उसमें एक एक करते हुए finger chips डालते हुए जाएंगे अगर आप मेरे channel पर नए हैं तो please मेरे channel को like, subscribe और bell icon को दबाना ना भूले finger chips को हम fry करते हुए जाएंगे यह देख सकते हैं दिखने में कितने करंची लग रहे हैं अभी तक यह तले नहीं है इनको golden brown होने तक और हमें 2-3 मिट तक fry करना है यहां पर यह ready हो चुके हैं इनको हम एक plate में निकालेंगे यह recipe आप घर पे try कीजिए और comment करना ना भूले